जमशेदपूर के घाटसिला में एक किसान के द्वारा अनोखी पहल की गई है जहां हरा लाल साक के थीम पर मतदाता जागरुपता का संदेश दिया क्या बता दे कि उल्दा पंचायत के बराहातू गाव के रहने वाले किसान दिलिप महतो ने एक थीम बनाया है वही घाटसिला, सचिदानन्द महतो और वीडियो यूनिका शर्मा ने मतदाता जागरुपता को लेकर खेतों में उगाए गए हरा लाल साक की थीम पर आधारित बने व मिल्दे सानुसार जो है स्वीड कारिश्रम आविजन किया जा रहा है इसमें घाटसिला और मंडल के अंतरगत सबीप लोग के दौर अच्छे काम किया रहे है रात्री चोपाल बीये से बीये जलाकर जो है मतदाओं को जग रुपत किया जा रहा है यहां तक कि रैली निकाल कि इत्यादी इत्यादी जो एक्टिवीटी के माध्यम से जगता कारिश्रम चलाय जा रहा है इसमें खास करके परसों बीप मातो बरहतू गाउं उल्दा पंचायब के दौरा जो है लाल साग और हाल साग के दौरा जो है एक बहुत ही अच्छा सागतार उपन किया जिसमें उनका थीम था कि जो है बोट 2024 उनका आसा यह है कि मात आता है मात आता जो भी है घर से निकल कर आए और 25 मई को जम के बोट करें यह पहल इस बार जो है हमारे राजे निर्वाचन आयोग के मागन से भी जो है निर्जेशित्ति आ गया है और इसके साथ साथ हमारे परखंड परिशर में अनुमंडल परिशर में जीला के परिशरों में आप देख सकते हैं हर सीड़ी पर बोट को लेकर जो है चिप्ताया गया है इससे परशाशन कुरी तरह से हम लोग त्यार हैं इस वार बोटिंग परसेंटेज हम लोग का 80% से उपर करने के लिए